हेलो दोस्तों, welcome to STUDYUNIVERSE, Madhya Pradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, OCTOBER और NOVEMBER 2019 का करंट अफेयर हम आप तक लेकर आए हैं। दोस्तों, यह वन लाइनर करंट अफेयर इस बार मैं आपको लेकर आया हूं, क्योंकि दोस्तों जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपको रटने में और याद करने में परेशानी नहीं होगी और दोस्तों वीडियो भी ज़्यादा लंबा नहीं होगा और ऑप्शन के चक्कर में दोस्तों टिक करने के चक्कर में थोड़ा सा टाइम खराब होता है, इसलिए दोस्तों वीडियो लंबा हो जाता है। तो बिना समय गवाए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, 1 NOVEMBER को मध्यप्रदेश में कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया है? जिसका सही ऑप्शन है चौसठवां। 1 NOVEMBER को मध्यप्रदेश में चौसठवां स्थापना दिवस मनाया गया है। जैसा कि आपको पता है 1 NOVEMBER 1956 को मध्यप्रदेश बनाया गया था और यह इसका चौसठवां स्थापना दिवस है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संस्कृत पर पहला सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों दिल्ली में। दिल्ली में संस्कृत पर पहला सम्मेलन आयोजित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन है, शंघाई सहयोग संगठन की 2020 की बैठक कहां आयोजित की जाएगी? तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों हमारे भारत में। भारत में शंघाई सहयोग संगठन यानी एससीओ की 2020 की बैठक आयोजित की जाएगी। हाल ही में किसे मध्यप्रदेश में उच्च शिक्षा आयुक्त बनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है डीपी आहूजा को। डीपी आहूजा को मध्यप्रदेश में उच्च शिक्षा आयुक्त बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में किसे इंदौर औद्योगिक केंद्र विकास निगम का एमडी बनाया गया है? तो ये है चंद्रमौली शुक्ल। चंद्रमौली शुक्ल को इंदौर औद्योगिक विकास निगम का एमडी बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पश्चिमी क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी का एमडी किसे बनाया गया है? जिसका सही ऑप्शन है कुमार पुरुषोत्तम को। कुमार पुरुषोत्तम को एमडी बनाया गया है पश्चिम क्षेत्र विद्युत वितरण में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन मध्यप्रदेश के 25वें मुख्य न्यायाधीश बने हैं? तो इसका सही ऑप्शन है अजय कुमार मित्तल। अजय कुमार मित्तल जी मध्यप्रदेश के 25वें मुख्य आयुक्त बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन जम्मू और कश्मीर केंद्र शासित के पहले उपराज्यपाल बने हैं? जिसका सही ऑप्शन है गिरीश चंद्र मुर्मू। गिरीश चंद्र मुर्मू जम्मू कश्मीर के पहले उपराज्यपाल बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, NOVEMBER महीने में किस जिले में कालिदास समारोह आयोजित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों उज्जैन। उज्जैन में कालिदास समारोह आयोजित किया जाता है और इस बार भी उज्जैन में ही यह समारोह आयोजित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्यप्रदेश को चेन्नई नाम, मद्रास को चेन्नई नाम कब दिया गया था? तो इसका सही ऑप्शन है 1996, यानी 1996 में मद्रास का नाम बदलकर चेन्नई किया गया था। दोस्तों इसमें कुछ इंपोर्टेंट india के भी करंट अफेयर के क्वेश्चन लिए गए हैं। इसके अलावा दोस्तों कुछ और इंपोर्टेंट GK के क्वेश्चन भी लिए गए हैं जो india के हैं। इसमें के सिर्फ दोस्तों मध्यप्रदेश के क्वेश्चन नहीं है, मिक्स्ड वीडियो है दोस्तों। ऐसा नहीं है कि सिर्फ मध्यप्रदेश के करंट अफेयर के क्वेश्चन ही आते हैं दोस्तों, एमपी, मध्यप्रदेश और भारत, इसके अलावा वर्ल्ड के करंट अफेयर के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। तो इसलिए ये दोस्तों वीडियो बहुत इंपोर्टेंट बन जाता है।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में किस ध्रुपद गायक का निधन हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है रमाकांत गुदेचा। रमाकांत गुदेचा जो एक ध्रुपद गायक थे, इनका हाल ही में निधन हुआ है। हाल ही में किस जिले में चौदहवां वाणिज्यिक उत्सव मेला मनाया गया है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है सागर में। सागर में चौदहवां वाणिज्यिक उत्सव मेला लगाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वोटर आईडी की शुरुआत करने वाले मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है T N Seshan. T N Seshan ये वो व्यक्ति थे जिन्होंने वोटर आईडी की शुरुआत की थी और ये मुख्य चुनाव आयुक्त थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टी ट्वेंटी मैच में किसने भारत की ओर से पहली हैट्रिक ली है? तो इसका सही ऑप्शन है दीपक चहर। ये दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। टी ट्वेंटी में पहली बार भारत की ओर से हैट्रिक ली है, उनका नाम है दीपक चहर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में देश का पहला सीएनजी पोर्ट टर्मिनल लगाया जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों भावनगर गुजरात में। भावनगर गुजरात में देश का पहला सीएनजी पोर्ट टर्मिनल बनाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस चाइल्ड आर्टिस्ट को आईटीए ने सम्मानित किया है? तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों माही सोनी को। माही सोनी वह चाइल्ड एक्ट्रेस हैं जिन्हें हाल ही में आईटीए ने सम्मानित किया है और ये दोस्तों मध्यप्रदेश के छतरपुर जिले की रहने वाली हैं। तो इनका नाम आपको याद रखना है, नाम है माही सोनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन मध्यप्रदेश निजी विश्वविद्यालय विनियामक आयोग के अध्यक्ष बनाए गए हैं? तो इसका सही ऑप्शन है स्वराजपुरी। स्वराजपुरी को मध्यप्रदेश निजी विश्वविद्यालय विनियामक आयोग का अध्यक्ष चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, NOVEMBER माह में किस जिले में निमाड़ उत्सव शुरू हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों खरगोन जिले में। खरगोन जिले में नर्मदा नदी के किनारे निमाड़ उत्सव शुरू हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांची महोत्सव का आयोजन किस जिले में किया जाता है? तो इसका सही ऑप्शन है रायसेन। रायसेन में सांची जिले, सांची महोत्सव का सांची महोत्सव का आयोजन किया जाता है। दोस्तों आपको पता है सांची में प्रसिद्ध स्तूप है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र द्वारा जारी पानी रैंकिंग में किस शहर का पानी सबसे बेस्ट बताया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों मुंबई। मुंबई शहर के पानी को केंद्र द्वारा जारी रैंकिंग में सबसे बेस्ट यानी अव्वल बताया गया है। दोस्तों इसमें कुल 21 शहरों को चुना गया था, जिसमें सबसे बेस्ट पानी मुंबई और सबसे खराब पानी दिल्ली, भोपाल, जयपुर का चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के सैंतालीसवें चीफ जस्टिस कौन बने हैं? तो इसका सही ऑप्शन है शरद अरविंद बोबड़े, यानी एस ए बोबड़े ये भारत के सैंतालीसवें चीफ जस्टिस बने हैं। ये दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। इसके अलावा दोस्तों ये मध्यप्रदेश के भी चीफ जस्टिस रह चुके हैं, तो इसलिए ये इंपोर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है।
किस राज्य ने आंगनबाड़ियों और गर्भवती महिलाओं को अंडे बांटने का प्रस्ताव मंजूर किया है? तो इसका सही ऑप्शन है हमारे मध्यप्रदेश में। हमारे मध्यप्रदेश में आंगनबाड़ी महिलाओं और गर्भवती महिलाओं के लिए अंडे बांटने का प्रस्ताव मंजूर किया है। दोस्तों एक अप्रैल से बच्चों को हफ्ते में तीन अंडे दिए जाएंगे आंगनबाड़ी में और वहीं महिलाओं को भी तीन अंडे प्रदान किए जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Fortune business person of the year किसे चुना गया है? तो इसका सही ऑप्शन है सत्या नडेला। सत्या नडेला को, नडेला को Fortune person business of the year चुना गया है। दोस्तों आपको बता दें ये माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्यप्रदेश पर्यटन विभाग किस शहर में अपना होटल खोलेगा? तो इसका सही ऑप्शन है सागर। सागर में मध्यप्रदेश पर्यटन विभाग अपना एक होटल खोलने का प्लान बना चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया का सबसे बड़ी इस्लामिक सभा कहां आयोजित की गई है? तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों भोपाल। भोपाल में दुनिया की सबसे बड़ी इस्लामिक सभा का आयोजन किया गया है। दोस्तों इसमें चौवन देशों के दस लाख से अधिक लोगों ने शामिल हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने 2019 का वर्ड ऑफ द ईयर किसे चुना है? तो इसका सही ऑप्शन है क्लाइमेट इमरजेंसी। दोस्तों क्लाइमेट इमरजेंसी को ऑक्सफोर्ड, एक्सफोर्ड नहीं है दोस्तों, यहाँ पर ऑक्स है, ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी का 2019 का वर्ड ऑफ द ईयर चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो है पशुपतिनाथ महोत्सव। यहाँ पर दोस्तों पटोत्सव नहीं महोत्सव है, का आयोजन किस जिले में किया जाता है? तो इसका सही ऑप्शन है मंदसौर। मंदसौर जिले में पशुपतिनाथ महोत्सव का आयोजन किया जाता है। दोस्तों इस पर शिव पार्वती विवाह आयोजित किया जाता है इस महोत्सव में। चौथा जल उत्सव कहाँ आयोजित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों खंडवा। खंडवा में चौथा जल उत्सव आयोजित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस पूर्व मुख्यमंत्री का निधन हुआ है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है कैलाश जोशी। कैलाश जोशी जो मध्यप्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं, इनका हाल ही में निधन हुआ है। दोस्तों ये इक्यानवे वर्ष के थे। आपको बता दें 24 जनवरी 1977 को कैलाश जोशी मध्यप्रदेश में इतिहास के पहले गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री बने थे और अब इनका हाल ही में निधन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्यप्रदेश राज्य सर्वश्रेष्ठ शहरों की तर्ज पर अपने राज्य के चौंतीस शहरों को विकास करेगा, जिसका सही ऑप्शन है मध्यप्रदेश। मध्यप्रदेश राज्य सर्वश्रेष्ठ शहरों की तर्ज पर अपने राज्य के चौंतीस शहरों का विकास करेगा। दोस्तों आपको बता दें ये जो सर्वश्रेष्ठ शहर है उनकी लिस्ट में लंदन, न्यूयॉर्क और जोहान्सबर्ग है और इसी के तर्ज पर मध्यप्रदेश में भी चौंतीस शहरों का विकास किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने पांचवी और आठवीं कक्षा को फिर से बोर्ड बनाने का फैसला लिया है? तो इसका सही ऑप्शन है मध्यप्रदेश। मध्यप्रदेश में पांचवी और आठवीं कक्षा को फिर से बोर्ड बनाया जाएगा। और दोस्तों ये 10 साल बाद फिर से पैटर्न बदलेगा, यानी दोस्तों 10 साल पहले पांचवी और आठवीं की कक्षाएं बोर्ड हुआ करती थी, लेकिन ये फिर 10 साल के लिए बैन हो गई। लेकिन अब मध्यप्रदेश में फिर से पांचवी और आठवीं की कक्षा को बोर्ड में तब्दील किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे वंडर फॉरिसन अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है नीना गिडियन को। नीना गिडियन को वंडर फॉसियन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री बने हैं? तो इसका सही ऑप्शन है उद्धव ठाकरे। उद्धव ठाकरे महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री हाल ही में बनाए गए हैं। 10 लाख करोड़ मार्केट कैप करने वाली भारत की पहली कंपनी कौन सी है? तो इसका सही ऑप्शन है रिलायंस इंडस्ट्रीज। रिलायंस इंडस्ट्रीज दस करोड़, दस लाख करोड़ मार्केट कैप करने वाली भारत की पहली कंपनी बन चुकी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे 2019 में ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों अक्कितम अयुच्चतन नंबूदिरी ने। इन्हें दोस्तों ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। बहुत खतरनाक नाम है, अक्कितम अच्युतन नंबूदिरी। इन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार 2019 से सम्मानित किया गया है और ये दोस्तों मलयाली के लेखक हैं, यानी मलयालम भाषा में ये अपने लेख लिखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया में सबसे ज्यादा प्रवासी किस देश में है? तो इसका सही ऑप्शन है भारत में। दुनिया में सबसे ज्यादा प्रवासी भारत में है। दोस्तों अब बात करते हैं OCTOBER करंट अफेयर की। दोस्तों अभी तक जो हमने देखा था वह NOVEMBER का करंट अफेयर था। अब बात करते हैं OCTOBER के करंट अफेयर की। पहला क्वेश्चन है, मध्यप्रदेश में कहां हेलमेट गरबे का आयोजन किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों दतिया। दतिया में पहले हेलमेट गरबे का आयोजन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्यप्रदेश में कहां देश के आधुनिक वायुमंडलीय वेधशाला लगा बनाई जाएगी? तो इसका सही ऑप्शन है भोपाल में। भोपाल में देश की पहली आधुनिक वायुमंडलीय वेधशाला बनाई जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप में 8 मेडल जीतने वाली दुनिया की एकमात्र खिलाड़ी कौन सी हैं? तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों MC Mary Kom. MC Mary Kom जो हमारे भारत देश की सर्वश्रेष्ठ मुक्केबाज है, उन्हें हाल ही में 8 मेडल, दोस्तों 8वां मेडल इन्होंने जीता है। इससे पहले ये 7 मेडल वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप में जीत चुकी हैं और अब हाल ही में इन्होंने 8वां मेडल भी जीता है। दोस्तों आपको इनके कुछ मेडल के बारे में बता दें तो इन्होंने वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप में 2001 में सिल्वर मेडल जीता था, 2002 में गोल्ड, 2005 में गोल्ड, 2006 में गोल्ड मेडल, 2008 में गोल्ड मेडल, 2010 में गोल्ड मेडल, 2018 में भी गोल्ड मेडल जीता था और अब दोस्तों 2019 में इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने आवर्त सारणी को सबसे तेज भूलकर रिकॉर्ड बनाया है? जिसका सही ऑप्शन है अर्जुन चतुर्थ मुथा ने। ये दोस्तों मध्यप्रदेश के रहने वाले हैं और इन्होंने आवर्त सारणी को सबसे तेज भूलकर रिकॉर्ड बनाया है और ये मध्यप्रदेश के बालाघाट के रहने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों तो फोर्ब्स इंडिया सूची 2019 के अनुसार भारत के सबसे अमीर व्यक्ति कौन है? जिसका सही ऑप्शन है मुकेश अंबानी। मुकेश अंबानी फोर्ब्स इंडिया सूची 2019 के अनुसार भारत के सबसे अमीर आदमी हैं और दूसरे नंबर पर दोस्तों अडानी ब्रदर्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाली बढ़ाने के लिए कौन सा ऐप केंद्र द्वारा लॉन्च किया गया है? जिसका सही ऑप्शन है एम हरियाली ऐप। हरियाली बढ़ाने के लिए एम हरियाली ऐप केंद्र के द्वारा लॉन्च किया गया है। दोस्तों इसमें आप पौधों की तस्वीरें साझा कर सकते हैं, इससे वृक्षों की जियो टैगिंग भी की जा सकेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे इंदिरा गांधी सांत्वना पुरस्कार दिया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है चंडी प्रसाद भट्ट को। चंडी प्रसाद भट्ट को इंदिरा गांधी सांत्वना पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। दोस्तों चंडी प्रसाद भट्ट ये पर्यावरणवादी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्यप्रदेश ने राष्ट्रीय पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप में कितने गोल्ड मेडल जीते हैं? तो इसका सही ऑप्शन है 22 गोल्ड मेडल। मध्यप्रदेश ने राष्ट्रीय पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप में कुल 22 मेडल जीते हैं, जिसमें 7 गोल्ड, 8 रजत और 9 कांस्य पदक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हुरुन इंडिया दानकर्ताओं की लिस्ट में कौन पहले स्थान पर है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है शिव नादर। ये एच सी एल के हेड हैं और ये दानकर्ताओं की लिस्ट में सबसे पहले नंबर पर हैं। दोस्तों ये हुरुन के द्वारा लिस्ट जारी की गई है। इसमें दोस्तों अगर हम बात करें दूसरे नंबर की, तो दूसरे नंबर पर अजीम प्रेमजी हैं और तीसरे नंबर पर हैं मुकेश अंबानी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्यप्रदेश के पहले स्मार्ट इंडस्ट्रियल टाउनशिप का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है धार जिले में। मध्यप्रदेश के धार जिले में मुख्यमंत्री कमलनाथ जी के द्वारा स्मार्ट इंडस्ट्रियल टाउनशिप का उद्घाटन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पचासवीं मध्यप्रदेश राष्ट्रीय शालेय प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो इसका सही ऑप्शन है ग्वालियर। ग्वालियर में पैंसठवीं मध्यप्रदेश राज्य स्तरीय शालेय प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत की लक्ष्मी की ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? दोस्तों इसका सही ऑप्शन है दीपिका पादुकोण और पीवी सिंधु। ये भारत की लक्ष्मी, ये एक पहल है दोस्तों प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा की गई थी और इसका ब्रांड एम्बेसडर, एम्बेसडर दीपिका पादुकोण जो एक एक्ट्रेस है और पीवी सिंधु ये बैडमिंटन खेलती हैं, इन दोनों को भारत की लक्ष्मी ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश का सबसे पुराना और सबसे बड़ा सिक्के बनाने का प्लांट कहाँ स्थित है? तो इसका सही ऑप्शन है इंदौर। इंदौर में देश का सबसे पुराना और सबसे बड़ा सिक्के बनाने का प्लांट स्थित है। दोस्तों आपको बता दें अड़तालीस हजार टन के सिक्के यहाँ पर बन चुके हैं अब तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे most promising youth person of the year के लिए चुना गया है? दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत खतरनाक है। इसका सही ऑप्शन है रितिका दांगी। आपको एक बार फिर क्वेश्चन बता दें, हाल ही में किसी most promising youth person of the year के अवार्ड से चुना गया है? तो इसका सही ऑप्शन है रितिका दांगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में भारत की रैंक कौन सी है? तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों तिरसठवीं। 2019 में जारी की गई ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में भारत की रैंक तिरसठवीं है। दोस्तों भारत ने 14 स्थान ऊपर अपना बना लिया है। 14 यानी दोस्तों पहले यह 14 स्थान नीचे था और अब यह 14 स्थान ऊपर उठकर तिरसठवें स्थान पर आ गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो Wisden cricket India cricket of the year किसे चुना गया है? तो इसका सही ऑप्शन है जसप्रीत बुमराह और स्मृति मंधाना। इन दोनों को Wisden cricket of the year के नाम से चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर के पहले उपराज्यपाल कौन है? तो इसका सही ऑप्शन है गिरीश चंद्र मुर्मू। और नेक्स्ट दोस्तों एक और इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, लद्दाख के पहले उपराज्यपाल कौन है? तो ये है राधा कृष्ण माथुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे विजय हजारे ट्रॉफी जीती है? तो इसका सही ऑप्शन है कर्नाटक। कर्नाटक ने विजय हजारे ट्रॉफी जीती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोनली प्लेनेट द्वारा जारी टॉप वैल्यू डेस्टिनेशन में भारत का कौन सा राज्य चुना गया है? तो इसका सही ऑप्शन है मध्य प्रदेश। लोनली प्लेनेट द्वारा जारी रैंकिंग में मध्य प्रदेश का दोस्तों भारत का मध्य प्रदेश चुना गया है। दोस्तों इसमें इंडोनेशिया का ईस्ट नुसा तेंगारा चुना गया है और दोस्तों हंगरी का बुडापेस्ट चुना गया है टॉप वैल्यू डेस्टिनेशन के लिए और इसमें तीसरे नंबर पर मध्य प्रदेश चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे मध्य प्रदेश का चीफ जस्टिस बनाया गया है? जिसका सही ऑप्शन है अजय कुमार मित्तल। अजय कुमार मित्तल को मध्य प्रदेश का चीफ जस्टिस चुना गया है। ये दोस्तों इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, रिपीट हो गया है दोबारा से, लेकिन आपको याद रखने हैं। अब दोस्तों बात करते हैं 2019 की नोबेल प्राइज विनर की। ये लिस्ट आई है दोस्तों हाल ही में 2019 में। तो शांति का नोबेल अबी अहमद को दिया गया है। ये दोस्तों इथोपिया के रहने वाले हैं और इन्हें शांति का नोबेल दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र में नोबेल किसे दिया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों अभिजीत बनर्जी। ये भारत के रहने वाले हैं, इन्हें अर्थशास्त्र में नोबेल दिया गया है। ये दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। और इनके साथ इस्तिया बनर्जी को, ये फ्रांस की हैं, और माइकल क्रेमर ये अमेरिका के हैं। इन तीनों को अर्थशास्त्र में नोबेल प्रदान किया गया है 2019 में।
नेक्स्ट है दोस्तों, रसायन के क्षेत्र में लिथियम आयन बैटरी बनाने के लिए जॉन बी गुडनाइफ को, एम स्टैनली विटिघम को और अकीरा योशिनी को, इन तीनों को लिथियम बैटरी बनाने के क्षेत्र के क्षेत्र में रसायन के लिए यह नोबेल पुरस्कार 2019 का अवार्ड दिया गया है। साहित्य का अवार्ड दिया गया है दोस्तों 2018 के लिए ओल्गा टोकरचुक को, ये पोलैंड की रहने वाली है। आपको बताएं दोस्तों 2018 का यहाँ पर क्यों लिया गया है, क्योंकि इन्हें 2018 में दिया जाना था, लेकिन किन्हीं कारणों की वजह से अभी नहीं दिया गया था, लेकिन अब 2019 में और 2018 का इन दोनों का अवार्ड 2019 में दिया गया है, जिसमें 2018 का ओल्गा टोकरचुक को और 2019 का पीटर हैंडके जो ऑस्ट्रिया के रहने वाले हैं, इन्हें दिया गया है। तो दोस्तों ये था हमारा OCTOBER और NOVEMBER का डेली करंट अफेयर। दोस्तों आपको बता दें ये वन लाइन करंट अफेयर है। ये दोस्तों वीडियो थोड़ा सा लेट हो गया, लेकिन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखने हैं। अब लेकिन दोस्तों जो जनवरी से जो भी करंट अफेयर के वीडियो होंगे आपको परमानेंट और एक्यूरेट टाइम पर मिल जाया करेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।